आज विद्यालय में हमने धूप लगाई थी और दोपहर तक अब विद्यालय में बहुत अच्छी बारिश हो गई है, जिसकी वजह से ये धूप जो हमने लगाई थी वो पानी से तरबतर हो गई है। भगवान भी मेहरबान है, अच्छी बारिश अभी चल रही है। लगभग 1:30 बजे हैं, क्योंकि ये मरुस्थल की भूमि है इसलिए पानी को जल्दी सोख लेती है। और बारिश है वो बहुत मूसलाधार और आराम से चल रही है।
यार आओ।
पीछे तेज आ रही है और बारिश। अच्छा शैतान जी, अगली बारिश कब होगी?
ये 24 घंटे जारी रही कल इतने टाइम तक।
ये 24 घंटे बारिश ये अभी जारी रहेगी?
25 से 31 अगस्त तक भयंकर बारिश है, पक्की गारंटी।
क्या बात करते हो? तो फिर फसलें वगैरह खराब नहीं होगी?
नहीं नहीं, ऐसे नहीं, बीच में गैप है नहीं 5-7 दिन का,
अच्छा अच्छा, हालांकि बहुत ज़्यादा बारिश से फसलों को थोड़ा नुकसान हो सकता है, लेकिन अभी जिस प्रकार की बारिश चल रही है
बहुत ज़्यादा नहीं, सामान्य बारिश होगी। और 25 से 31 तक तो बहुत अच्छा स्केल है बारिश का।
बारिश का, फिर तो हम आपको बहुत बड़े भविष्यवक्ता मान लेंगे यदि ये बात सच हुई तो।
बिल्कुल बिल्कुल है, होगी सत्य,
25 से 31 अगस्त तक के बीच में।
ये गारंटी शुद्ध बात है।
अच्छा, आज जो बारिश हो रही है उसके बारे में क्या कहना चाहोगे?
बहुत अच्छी बारिश हो रही है, शानदार, धीमे धीमे
धीमी और मनमोहक बारिश चल रही है।
मनमोहक बारिश, दृश्य बहुत अच्छा है, खूब शानदार दृश्य है। देखो पेड़ पौधे भी खूब लगाए हैं, क्या
बिल्कुल, इस बार हमने बहुत पौधे लगाए हैं और एक जुनून के साथ खिल रहे हैं।
पेड़ पौधे बहुत खिल रहे हैं, बहुत अच्छे फूल लगे हुए हैं।
भगवान भी मेहरबान है।
देखो क्या क्यारियां बनी है।
और ये धूप भी यहाँ पर हमने लगाई थी, ये हालांकि पहले की लगाई हुई है और आज उधर लगाई थी सुबह, जहाँ पर अभी ये पानी भरा हुआ है। मुकेश जी ये हमारे गणित के अध्यापक साथी हैं। मुकेश जी, अच्छी बारिश हो रही है,
यस सर। बिल्कुल सर, बहुत अच्छी बारिश हो रही है आज।
इस बार फसलें अच्छी होगी ऐसा अनुमान हम लगा सकते हैं?
हाँ बिल्कुल सर, बहुत अच्छी फसलें होंगी इस बार तो। और इंद्र भगवान भी बहुत मेहरबान हुए हैं और किसानों की पुकार सुन रहे हैं कि टाइम पर बरसात हो गई है।
बहुत शानदार अभी बारिश हो रही है। हालांकि आज जो है वो बच्चों के लिए जल्दी अवकाश घोषित कर दिया गया था अधिकारियों के द्वारा, लेकिन अभी लगभग 1:30 बजे हैं और हम अभी घर नहीं जा पा रहे हैं क्योंकि बरसात आ रही है। लेकिन खैर हम खड़े हैं यहाँ पर, एंजॉय कर रहे हैं। वहाँ पे कुछ बच्चे, बड़े बच्चे जो यहाँ पर वॉलीबॉल खेल रहे थे, हमारे पास की जो दूसरी स्कूल है सीनियर स्कूल, वहाँ के बारिश आने की वजह से वो भी बारिश को एंजॉय कर रहे हैं, भीग गए हैं। वो हमारे पीटी जी बैठे हैं वहाँ पर उदास।
हाँ, थोड़ी भूख और
और ये जोड़ी नंबर 1 शैतान जी, प्रकाश जी और लक्ष्मण जी। प्रकाश जी क्या हाल चाल है?
बस बहुत बढ़िया है,
आज आपने पौधों को लेकर के बहुत काम किया था और अब बारिश हो रही है तो कैसा अनुभव कर रहे हैं?
मौज कर दी पौधों के तो।
मौज कर दी। <laughs>
पहले बारिश हुई नहीं थी, तब तो हुई नहीं थी, हमने सोचा यहाँ बारिश होती ही नहीं होती, लेकिन अब तो तेजा बाबा की लीला लहर हो गई है।
अच्छा अच्छा अच्छा, लेकिन अभी तो मान लीजिए ये बहुत ज़बरदस्त मनाली बन चुका है अपना इलाका, धीरे धीरे हरियाली छा रही है,
रुकने का नाम नहीं ले रही।
सारी हरियाली,
लेकिन बारिश बहुत अच्छी है इस बार, थोड़ी लेट हुई
धीमी बारिश है, लेकिन धीमी बारिश बहुत लंबे टाइम से हो रही है।
बिल्कुल। तो अभी पौधों को बढ़ाने में ये बारिश बहुत सहायक रहेगी।
बहुत सही है।
बहुत महत्वपूर्ण भूमिका,
हालांकि बिल्कुल बिल्कुल ये लगभग सावन पूरा बरसता ही निकला है।
ये सावन बहुत अच्छा गया इस बार। हाँ
हालांकि सुबह हमारे इस विद्यालय परिसर में बाउंड्री को पार करके ऊपर से एक नील गाय घुस गई थी, जिसने कुछ नुकसान किया,
हाँ, नुकसान किया, 4 पौधे खा गई थी ऊपर से।
4 पौधे ऊपर से खा गई है। लेकिन हम आशा करेंगे कि इस प्रकार की शानदार बारिश के चलते वो पौधे भी पुनः खड़े हो पाएंगे।
वापस बबूल को काट करके उसको वापस दे दिया।
अच्छा तैयार किया है
हाँ
बहुत तेज आई बारिश।
प्रकाश जी ने सुबह। अभी बारिश तेज हो रही है लगभग, लेकिन अच्छा है, बरसात जितना गिरे उतना अच्छा है मरुस्थल के लिए। प्रकाश जी, शैतान जी कह रहे हैं, इन्होंने घोषणा की कि 25 अगस्त से 31 अगस्त के बीच में जबरदस्त बारिश का दौर है।
हाँ, तो हो सकती है।
अब यदि ऐसा नहीं हो तो फिर इनसे पार्टी के लिए क्या कुछ आपका प्लान क्या है?
नहीं नहीं, शैतान जी के अनुमान काफी कुछ सटीक जाते हैं।
नहीं बिल्कुल
सटीक बैठते हैं।
हाँ,
हाँ, लेकिन
काफी लंबे समय से स्कूल में रह रहे हैं तो इनको कुछ।
कई बार इनके अनुमानों पर खरी उतरी है बारिश।
खरी उतरी है बारिश।
लाल साल जड़ी कोई नहीं को 3 घंटों गैप हो,
हाँ, पिछले साल तो इन्होंने 2 घंटे में कहा था, बादल तक नहीं थे, और इन्होंने पता नहीं कौन सा ऐप यूज करते हैं कि भविष्यवक्ता कैसे हैं,
हाँ हाँ,
हकीकत 2 घंटा बारिश आ गई।
इन्होंने कह दिया कि 12 बजे बरसात आएगी और 12 बजे बारिश आई थी, बिना बिल्कुल बादल भी अचानक आए।
ये एक लंबा अनुभव है।
ये कुछ बच्चे जो बड़ी स्कूल से यहाँ पर खेलने के लिए आए थे, लेकिन अभी बारिश के कारण ये अभी खेल नहीं पा रहे हैं।
बारिश से बचने के लिए यहाँ तक
ये पीके जी हमारे, पीके जी क्या बात है, आज आप बहुत उदास हो, कहीं आपकी उदासी की वजह से तो ये आसमान नहीं रो नहीं रहा है?
ये आपको इनको आज मक्खियां परेशान कर रही है।
अच्छा अच्छा,
आज सब प्रकाश के कारण है।
आज प्रकाश जी के कारण ये उदास है। प्रकाश जी ने ऐसा क्या कर दिया?
हम तो मजाक करवाते रहते हैं, कैसे उड़ा सकते हैं।
हा?
नहीं सर, खुश है, उदास क्यों?
नहीं है तो उदास है नहीं हो। ये देखिए हमारे विद्यालय में ये 2 रूम है वो भामाशाहों ने बनाया है, जिसमें से ये एक रूम बनाया है यहाँ एक ठेकेदार साहब हैं अरुण कुमार जी लाहौटी, उन्होंने ये रूम बनाया है। और ये रूम बनाया यहाँ के स्थानीय समाज सेवक और राजनेता हजारी राम जी द्वारा
तो हम मतलब अरे वो काट दियो।
Hazari Ram ji द्वारा इस रूम को बनाया गया था। बारिश अभी भी चल रही है, अच्छी बारिश है, हल्की बूंदाबांदी चल रही है, लेकिन उसके बावजूद प्रकाश जी का काम अभी भी चल रहा है। ये है नीम का पौधा, तो इसे प्रकाश जी तैयार कर रहे हो इसको।
ये वापस तैयार कर रहे हैं।
20 दिन लगभग हो गए बारिश चल ही रही है, एक दो दिन छोड़ के बारिश, एक दो दिन छोड़ के बारिश।
काम ही नहीं पड़ा वापस पानी पिलाने का दिन को।
ये छोटे पौधे लगे हुए हैं, कुछ इधर ये जो है वो बड़े पौधे लगाए हुए हैं।
नील गाय ने इसी को खाया है।
नील गाय ने ये नीम का वृक्ष था, इसको खा गई नील गाय बाउंड्री के ऊपर से आकर के। इसमें कौन सा पौधा है? इसमें भी नीम है।
बड़े वृक्ष को खाने से दिल बहुत आहत होता है।
हाथ होता है, काफी बड़ा हो जाता है और उसके बाद खा जाते तो। पर अभी तो छोटे हैं, वो भी बहुत लहला रहे हैं ये सावन की बारिश की वजह से।
हाँ बहुत ज्यादा।
ये शीशम है जिसको हम कहते हैं टाली, बहुत ही शानदार, छोटा पर मनमोहक पौधा।
हाँ हाँ
ये है नीम, नीम का वृक्ष। ये भी छोटा है पर बहुत अच्छा है।
ये जल चुका है। यहाँ शीशम थी, जल गई।
और यहाँ ये शीशम थी, जल गई है।
अब वो दवाई लाएंगे अपन, वो जो आज भामाशाह ने की थी ना घोषणा, तो वहां से वो दवाई लेके आएंगे
तो यहाँ क्या लगे हैं अभी? हाँ हाँ, वो दीमक खाने को उन्होंने कुछ एमिड वगैरह ऐसा नाम बताया था। कल हमारे यहाँ पर स्वतंत्रता दिवस था तो उन्होंने घोषणा की एक भामाशाह ने, कालू राम जी ने, कि वो इन पौधों के लिए दीमक न खाए इन पौधों को, इसके लिए वो दवाई मुफ्त में देंगे पूरे साल के लिए। तो अभी उनसे हम संपर्क करेंगे। ये है शीशम।
वापस आज जाकर के पौधे लेके आएंगे, 3-4 पौधे।
आज तीन जो भी कम पड़ गए हैं पौधे हैं जिनको नील गाय खा गई है, दो जल गए हैं या दीमक खा गई है, उनको अपन इसको भी थोड़ा बहुत खाया है या नहीं, इसे खाया तो नहीं, पर ये इसका ऊपर का सिरा बच गया है, इसलिए जल्दी जल्दी ग्रो करेगा।
दो तो जल भी चुके हैं। हाँ थोड़ा सा खाया है। हाँ
इसके ये अलग और थोड़े बड़े पत्ते हैं, शानदार हैं। आप यदि इसे जानते हैं तो बताइएगा ये पौधा कौन सा है। ये देखिए ऊपर एकदम से कोपलें फूटती हुई, बहुत शानदार कोपलें फूटती हुई। यहाँ पर हम इनको देखते रहते हैं, नीचे से इनका तना तैयार करते रहते हैं ताकि ये बहुत अच्छे तरीके से ग्रो करे और छतरी नुमा बन जाए। यहाँ पर इस लाइन में पूरे ही बड़े पौधे हैं। इन सब में ये जो जिनका तना थोड़ा पतला है, जो अपने भार नहीं सह पाते हैं, तो उनमें आज सब में लकड़ियाँ बांध करके इनके पास और इनको सपोर्ट दिया गया है ताकि इनका जो ये तना है ये मजबूत हो सके। ये भी देखिए बहुत शानदार कोपलें फूट चुकी है इसकी भी, और इसी तरह से ये जो है वो बहुत शानदार।
नहीं, यहाँ ये प्रकार जी दो नीम के वृक्ष है, पौधे हैं, तो इसको अपन उठा के उसमें डाल दें तो जहाँ जल गया वहाँ पर एक ये लगा देते हैं, एक उसमें शीशम है, उसमें भी छोटी सी एक शीशम है, वो भी लगा सकते हैं। इनको पिछले साल क्योंकि विद्यालय में गेट नहीं बना हुआ था तो पशु बहुत आते थे, इनको बहुत खाया उन्होंने, लेकिन इन्होंने हिम्मत नहीं हारी और अब जाके ये तैयार हुए हैं। ये एक काफ़ी शीशम का वृक्ष है जो काफ़ी बड़ा हो गया है, लगभग पेड़ बनने की स्थिति में आ चुका है। अगले साल तक ये अच्छी स्थिति में हो जाएगा। ये दो वृक्ष है बड़े बड़े। अभी आप मान के चलिए कि यहाँ लगभग 300 से ज़्यादा पौधे हैं और उनमें से 3 पौधे हमारे हैं, उनको दोबारा लगाना पड़ेगा। एक को तो नील गाय ने उखाड़ लिया और 2 है उनको दीमक खा गई है, तो या फिर किसी कारणवश वो जल गए हैं। ये है कनेर, जिसमें पीले फूल आते हैं, बहुत ही शानदार और सुंदर फूल आप इसमें देख सकते हैं। काफ़ी बड़ा था, नीचे से इसको काट करके इसके तने को मजबूत किया गया है, तो इसीलिए अभी ये थोड़ा छोटा दिख रहा है, पर ये अगली साल में और शानदार बन जाएगा। अभी ये क्योंकि 2 साल का हो चुका है तो इसमें फूल भी आते हैं, सुंदर पीले फूल। हालांकि फूल गिर भी जाते हैं। ये गिरा हुआ फूल बेहद शानदार। ये साथ में दूब लगाई हुई जो अभी शुरुआती चरण में, ये तो आज ही लगाई है, अब ऊपर अच्छी बारिश हो चुकी है तो ये दूब भी अच्छी हो जाएगी। अभी कल या परसों में इस दूब के कार्यक्रम को थोड़ा आगे बढ़ाएंगे, पूरे परिसर को बहुत ही शानदार और हरा भरा बनाएंगे।